जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं एयर इंडिया एयरपोर्ट विभाग भर्ती 2020 ऑफलाइन फॉर्म के बारे में कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में एक एक करके पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिससे कि आप इस फॉर्म को बिना किसी मिस्टेक के भर पाओगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैं आप, आपसे बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इसके एलिजिबिलिटी की वीडियो नहीं देखी, यानी कि अगर अभी तक आपको ये मालूम नहीं हुआ कि इसमें कौन लोग आवेदन कर सकते हैं और कौन लोग आवेदन नहीं कर सकते, तो आप यहाँ पर ये वीडियो चैनल के ऊपर चेक कर पा रहे हो। मैं आपको इस वीडियो का लिंक डायरेक्टली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आपको ये वीडियो वॉच कर लेनी है। और वॉच करने के बाद अगर आपको लगे कि आप इनमें से किसी पोस्ट पर आवेदन करने के लिए एलिजिबल हो तो आप आगे इस वीडियो को देखते रहिए। तो अभी जो आप यहाँ पर वीडियो में देख पा रहे हो ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और इसी नोटिफिकेशन में ऊपर की तरफ आपको इस भर्ती के बारे में कंप्लीट जानकारी देखने को मिल जाएगी, यानी कि किस पोस्ट के लिए एग्जैक्टली कितने पद निकाले हैं और उस पोस्ट का इंटरव्यू आपका किस डेट में होगा और कहां पर होगा। बेसिकली आपका इंटरव्यू वेन्यू यहां पर दिया जा रहा है जो कि मुंबई के अंदर है और पूरा एड्रेस आप यहां पर रीड कर पा रहे हो। और नीचे आपको यहाँ पर पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन देखने को मिल जाएगी। तो आपको इन सभी को चेक करते हुए नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। जो ऊपर की जानकारी है यहाँ पर दिया जा रहा है फॉर ऑफिस यूज ओनली, यानी कि यह जानकारी आपको नहीं भरनी है। आपको यहाँ पर जो अपना फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट करना है वो यहाँ से करना है। फॉर्मेट ऑफ एप्लीकेशन, यहाँ पर आपको अपना recent colour passport size photograph चिपकाना है और उसके ऊपर आपको साइन अक्रॉस कर देने हैं, यानी कि आपके साइन का कुछ भाग यहाँ पर हो और कुछ आ, कुछ भाग आपके फोटो के ऊपर हो। फिर यहाँ पर दोस्तों आता है पोजीशन अप्लाइड फॉर, यानी कि आप किस पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हो, तो आपको ऊपर दी गई पोस्ट में से अपनी पोस्ट चूज करके उस पोस्ट का नाम यहाँ पर आपको लिख देना है। फिर आता है स्टेशन ऑफ पुलिस, आपका जो स्टेशन ऑफ पुलिस कहाँ है वो यहाँ पर इन्होंने मुंबई पहले से दिया है। फिर आता है यहाँ पर आपका full name in block letters, यानी कि आपको अपना पूरा नाम अंग्रेजी के बड़े अक्षरों के अंदर यहाँ पर लिख देना है। पहले आपको फर्स्ट नेम लिखना है, अगर मिडिल नेम है तो यहाँ पर लिखिए, नहीं तो यहाँ पर आपको अपना डायरेक्टली सर नेम डाल देना है। जो भी आपका फादर नेम हो यहाँ पर आपको लिख देना है। डेट ऑफ बर्थ आपकी क्या है वो यहाँ पर आपको मेंशन करनी होगी, पहले डेट फिर मंथ उसके बाद year. Place and state of birth, यानी कि आपकी जगह का नाम और आपने किस स्टेट के अंदर जन्म लिया है उस स्टेट का नाम यहाँ पर आपको देना होगा। एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस, यानी कि आपके प्रेजेंट एड्रेस की जानकारी, तो भी तो जो भी आपका प्रेजेंट एड्रेस हो यहाँ पर आपको लिखना है। फिर सिटी के सेक्शन में आपको अपनी सिटी का नाम देना है और आपके डिस्ट्रिक्ट या फिर पोस्ट ऑफिस का जो भी पिन कोड है वो यहाँ पर आपको लिख देना है। स्टेट आपकी जो भी है उसका नाम यहाँ पर आपको देना होगा। Telephone number, residence with STD code अगर आपके पास है तो यहाँ पर डाल दीजिए, नहीं तो आप इसको खाली छोड़ दीजिए। पर यहाँ पर जो आपका मोबाइल नंबर है और ईमेल आईडी है ये मैंडेटरी है, यानी कि अनिवार्य है, आपको अपना मोबाइल नंबर देना ही होगा और साथ ही यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी भी लिखनी होगी।
फिर यहाँ पर दोस्तों आता है आपका सिक्स पॉइंट जेंडर, तो आपका जो भी जेंडर है वो यहाँ पर आपको लिख देना है। आप चाहे तो यहाँ पर मेल के ऊपर राइट टिक लगा सकते हैं या फिर सामने उसका जो भी आपका जेंडर है वो यहाँ पर लिख भी सकते हैं। अब आता है marital status marks X in appropriate of box, यानी कि आपको जो जिस बॉक्स पर भी आप अप्रोप्रिएट है जो कि आपके ऊपर लागू होता है आपको उसके सामने एक्स लगा देना है। जैसे कि अगर आप अनमैरिड है तो आपको अनमैरिड के नीचे एक्स का निशान लगा देना है, यानी कि आप अनमैरिड हो। उसके बाद यहाँ पर आता है आपका एट पॉइंट, जिसमें कि नेशनलिटी आपकी पूछी जा रही है, तो यहाँ पर आपको इंडियन लिख देना है। रिलीजन आपका जो भी है वो यहाँ पर आपको लिख देना है, जैसे कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई जो भी है वो यहाँ पर आपको लिखना होगा। मदर टंग आपकी क्या है, यानी कि मातृभाषा क्या है, तो यहाँ पर आपको लिखनी होगी, चाहे वो हिंदी हो चाहे फिर मराठी हो, तो जो भी है वो यहाँ पर आपको लिख देनी है। पैन नंबर, अगर आपके पास पैन कार्ड है तो यहाँ पर आपको पैन कार्ड का नंबर देना होगा, अगर नहीं है तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। फिर आता है आधार कार्ड नंबर, तो अगर आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर लिख देना है। Whether S C S T O B C E W S general also mention sub caste, यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी जो कैटेगरी है जो ऊपर दी जा रही है अपनी कैटेगरी यहाँ पर लिख देनी है। पहले आपको यहाँ पर अपनी कास्ट के नीचे एक्स का निशान लगाना है और आपको सब कास्ट यहाँ पर लिखनी होगी जो भी आपकी सब कास्ट है। फिर इसके बाद आता है if S C S T attach copy of caste certificate, अगर आप दोस्तों S C S T candidate हो तो आपको अपनी कास्ट सर्टिफिकेट की कॉपी इस फॉर्म के साथ अटैच करनी होगी। फिर यहाँ पर दोस्तों आप नीचे आओगे तो देखोगे वेदर एक्स सर्विसमैन, क्या आप एक्स सर्विसमैन हो, अगर हो तो यस कीजिए, नहीं तो यहाँ पर आपको नो करना होगा। फिर यहाँ पर दोस्तों आपका जो अगला आपसे सवाल पूछा जा रहा है details of experience after release which copies of relevant documents, यानी कि अगर आप यहाँ पर यस करते हो तो आपको जो भी रिलेटेड कॉपीज़ है वो आपको इस फॉर्म के साथ अटैच करके वहाँ पर लेकर के जानी है। वेदर फ्रॉम पुलिस सर्विसेज, अगर आप हो तो यहाँ पर यस कीजिए, नहीं तो यहाँ पर आपको नो कर देना है। Whether working in any government semi government, अगर आप कर रहे हो तो यहाँ पर यस कर दीजिए, नहीं तो यहाँ पर भी आपको नो करना होगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी कि शैक्षणिक योग्यता की जानकारी, तो यहाँ पर आपको एक एक करके सभी की जानकारी भरनी है। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर दिया जा रहा है टेंथ, तो name of university institution, basically दसवीं के अंदर आपको बोर्ड नेम देना है कि आपने किस बोर्ड से अपनी दसवीं की है। इसके बाद date, month and year of passing, आपने किस डेट, किस मंथ और किस ईयर के अंदर अपनी पास किया उसकी डेट यहाँ पर आपको मेंशन करनी है, यानी कि लिखनी है। ड्यूरेशन आपका क्या था, तो यहाँ पर आपका ड्यूरेशन वन ईयर का होता है, तो यहाँ पर आपको वन ईयर लिखना है। परसेंटेज ऑफ मार्क्स, अगर दोस्तों यहाँ पर आपके मार्क्स सीजीपीए के अंदर है तो आपको उनको परसेंटेज के अंदर कन्वर्ट करके यहाँ पर अपनी परसेंटेज ऑफ मार्क्स दे देनी है, या फिर आप यहाँ पर डिवीजन भी दे सकते हो। बेसिकली आपको पहले परसेंटेज लिखनी है और उसके बाद आपको फर्स्ट क्लास या फिर सेकंड क्लास और या फिर डिवीजन जो भी है उसको, उसको भी मेंशन इसी बॉक्स के अंदर थोड़ी सी जगह में कर देना है। फिर आता है ट्वेल्थ, एचएससी और प्री डिग्री, यहाँ पर दोस्तों आपको बारहवीं की जानकारी देनी है और बारहवीं की जानकारी भी आपको सेम तरीके से लिख देनी है जैसे कि आपने अभी यहाँ पर दसवीं की जानकारी लिखी है।
इसके बाद आती है यहाँ पर डिग्री यानी कि ग्रेजुएशन। तो यहाँ पर आपको एक एक करके ईयर वाइज जानकारी भरनी है, यानी कि फर्स्ट ईयर आपने कहाँ से किया उसको आपको university name, date date month and passing year, duration और फिर परसेंटेज ऑफ मार्क्स। इस प्रकार से आपको एक एक करके जितने ईयर की भी आपकी ग्रेजुएशन थी वो आपको यहाँ पर मेंशन कर देनी है। फिर आते हैं पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री डिसिप्लिन। यहाँ पर दोस्तों आपको उसकी जानकारी भी ऑप्शन आपके सामने सेम है और सेम ही तरीके से भरनी होगी। यहाँ पर आपको पहले फर्स्ट ईयर की भरनी है और नीचे आपको सेकेंड ईयर का ऑप्शन मिल पा रहा है, तो आपको इसके अंदर सेकंड ईयर की जानकारी सेम तरीके से फिलअप कर देनी है। अगर आपके पास सीए, इंटर सीए या फिर इंटर सीए में डिटेल्स है, यानी कि आपके पास ये क्वालिफिकेशन है, तो आप इसकी जानकारी भी इन्हीं बॉक्स के अंदर इसी तरीके से फिलअप कर सकते हो। अब ये करने के बाद नीचे आप यहाँ पर आओगे तो देखोगे 15 point fluency in languages marks X in appropriate column, यानी कि आपकी जो फ्लुएंसी है यानी कि फराटेदार आप कौन सी लैंग्वेज बोल सकते हो तो आपको उसी के ऊपर जानकारी देनी है और उसके सामने आपको एक्स का निशान लगाना होगा, यानी कि क्रॉस चिन्ह लगाना होगा। तो यहाँ पर इंग्लिश है, इंग्लिश अगर आप रीड रीड कर सकते हो तो आपको यहाँ पर क्रॉस चिन्ह लगाना है, अगर बोल सकते हो तो यहाँ पर लगाना है और राइट कर सकते हो तो यहाँ पर आपको लगाना होगा। रिमार्क्स आप क्या देना चाहते हो, रिमार्क्स से मतलब है कि आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हो, तो वो तो आपको थोड़ा सा शॉर्ट में यहाँ पर लिख देना है। हिंदी में भी आपको सेम तरीके से अगर आपको आती है तो इनके ऊपर क्रॉस चिन्ह लगाना है और इसके अलावा लोकल, अगर आपकी कोई लोकल लैंग्वेज है तो आपको यहाँ पर उसको मेंशन करके सेम तरीके से टिक लगा देना है। मदर टंग का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल पा रहा है, तो उसके सामने भी आपको इसी तरह से क्रॉस चिन्ह लगाना है। अदर स्पेसिफाई, अगर आपके पास कोई अदर लैंग्वेज है तो उसको आपको यहाँ पर लिख करके उसके सामने उसकी जानकारी इसी तरह से क्रॉस चिन्ह लगा करके दे देनी है। Indicate whether any certificate language course done and the duration of course, अगर आपने कोई सर्टिफिकेट कोई लैंग्वेज कोर्स आपने किया है तो आपको उसकी जानकारी यहाँ पर देनी होगी और उसका सर्टिफिकेट भी इसके साथ अटैच करना होगा। वर्क एक्सपीरियंस, यानी कि आपकी एक्सपीरियंस की जानकारी, अगर आप ऐसी पोस्ट पर आवेदन कर रहे हो जिस पर एक्सपीरियंस मांगा तो आपको उसकी जानकारी भरनी होगी। यहाँ पर आपको नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन देना है, पोस्ट हेल्ड यानी कि किस पोस्ट पर आप काम करते थे उस पोस्ट का नाम देना है, कब से आपने जो जॉब ज्वाइन की थी वो वो डेट डालनी है और कब तक की थी वो डेट यहाँ पर लिखनी होगी। नेचर ऑफ जॉब क्या था वो यहाँ पर आपको मेंशन कर देना है और साथ ही दोस्तों आपको सर्टिफिकेट भी अटैच करना होगा एक्सपीरियंस का इस फॉर्म के साथ में। Particulars of demand draft issued, यहाँ पर दोस्तों आपको आपकी जानकारी देखने को मिलेगी एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। मैंने जो आपकी कल वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको बोला था कि इसमें फ़ीस नहीं है, पर मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, अभी मैंने देखा कि इसके अंदर फ़ीस है और ये आपको कैसे जमा करनी है आप देख लीजिए। In favour of in in favour of Air India Air Transport Services Limited payable at Mumbai, यानी कि आपको इनके फेवर में एक डिमांड ड्राफ्ट फीस देनी है जो कि आपकी पाँच सौ रुपये है। और मैं यहाँ पर आपको थोड़ा ऊपर चल करके फ़ीस के बारे में अच्छे से बताता हूँ। ये आपकी फ़ीस है जो कि फाइव हंड्रेड रुपये है और नॉन रिफंडेबल है। आपको इन फेवर इनके फेवर में करनी है। और जो आपके यहाँ पर S C S T candidate है या फिर एक्स सर्विसमैन है, इनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, तो इनको ये ऑप्शन खाली छोड़ देना है। पर जिनके लिए फ़ीस है उनको ये जो कि पेबल होगी मुंबई में, ये फ़ीस जमा करनी है। और जमा करने के बाद यहाँ पर आपको उसकी जानकारी मेंशन करनी होगी, जैसे कि यहाँ पर name and address of the issuing bank and branch, यानी कि जो जहाँ से आपने डिमांड ड्राफ्ट कराया है उसका नेम एंड एड्रेस यहाँ पर आपको देना होगा। डेट ऑफ इशू यानी कि किस डेट में आपने इशू कराया वो आपको देना होगा। डिमांड ड्राफ्ट नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना है और फीस का अमाउंट यहाँ पर आपका फिलअप है। फिर आता है 18 point relatives working in Air India Limited और इट्स सब्सिडारी कंपनीज अगर है तो यहाँ पर आपको उनका नेम, पोस्ट का नेम, कंपनी रिलेशनशिप यानी कि उनके साथ आपका क्या संबंध है वो आप यहाँ पर आपको लिखना होगा, नहीं तो आपको ये ऑप्शन खाली छोड़ देना है। फिर यहाँ पर दोस्तों 19 पॉइंट आप देखोगे, यहाँ पर आपके पैलेस का नाम आपको लिख देना है कि आपने ये फॉर्म कहाँ से फिलअप किया है। सिग्नेचर यहाँ पर आपको अपने कर देने हैं। डेट यहाँ पर डाल देनी है कि किस डेट में आपने ये फॉर्म फिलअप किया है। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे देखने को मिलेगा list of documents copies to be attached with the application, यानी कि आपके सामने वो लिस्ट दी जा रही है जो कि आपको कॉपीज इस फॉर्म के साथ अटैच करनी होगी। Please also bring all original document certificate for verification, यानी कि जो भी कॉपी यहाँ पर आप अटैच करने वाले उस फॉर्म के साथ उनकी ओरिजिनल कॉपी भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर यानी कि जहाँ पर आपका इंटरव्यू होगा उस पर लेकर के जानी होगी। अब कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके ऊपर एप्लीकेबल होते हैं उन्हीं के सामने आपको राइट टिक लगा देना है। जैसे कि application fee wherever wherever applicable, school leaving certificate अगर आपके पास है तो यहाँ पर आपको टिक करना होगा, tenth standard marksheet, passing certificate, twelfth की marksheet, first year graduation marksheet, और बाकी की जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हो। तो जो भी डॉक्यूमेंट आपकी क्वालिफिकेशन या फिर जो जानकारी आपने इस फॉर्म के अंदर भरी है उसके ऊपर एप्लीकेबल होते हैं तो वो सभी डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाने होंगे। जो डॉक्यूमेंट आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होते वो आपको नहीं लेकर के जाने और ना ही उनकी फ़ोटोकॉपी अटैच करने की आपको आवश्यकता है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ओबीसी सर्टिफिकेट फॉर्मेट भी देखने को मिल जाएगा, यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट जो होता है आप यहाँ से भी फॉर्मेट ले सकते हो, या फिर अगर आपके पास ओरिजिनल जो आप बनवाते हो जब कास्ट सर्टिफिकेट तो वो आपके पास है तो उसकी फ़ोटोकॉपी भी अभी आप अटैच कर सकते हो और उसी की फ़ोटोकॉपी ओरिजिनल आप इंटरव्यू लोकेशन पर लेकर के जा सकते हो। तो दोस्तों बेसिकली आपका फॉर्म कम्प्लीटली फिलअप हो चुका है और आपको जो एड्रेस सबसे ऊपर आपको आपने देखा था उस एड्रेस के ऊपर इसको लेकर के जाना है जो कि आपका वॉक इन है, यानी कि आपने इनमें से जिस भी पोस्ट पर आवेदन किया है और उस पोस्ट पर आपको जो डेट यहाँ पर दी जा रही है इन डेट में इस एड्रेस के ऊपर जाना है और अपने जो आपका इंटरव्यू है उसको अटेंड करना है। वहीं पर आपसे ये एप्लीकेशन फॉर्म मांगा जाएगा जो कि आपने अभी फिलअप किया है और उसकी फ़ोटोकॉपी आपको अटैच करके इसके साथ रखनी होगी एक फ़ाइल के रूप में, और अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी आपको एक, एक अलग से रखने हैं ताकि जब आप वहाँ पर अपनी फ़ाइल दो तो आपको जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो चेक करके लौटा दिए जाएंगे, पर जो आपकी फॉर्म है और जो उसके साथ आप डॉक्यूमेंट अटैच करोगे फ़ोटोकॉपी वो वहीं पर रख लिए जाएंगे। तो दोस्तों बस यही थी जानकारी आपकी एयर इंडिया एयरपोर्ट भर्ती 2020 के बारे में पूरी जानकारी कि कैसे आपको ये Offline form fill up करना है। आई होप ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ GyanDev Host YouTube channel को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।